हलो फ्रेंड, सक्सेस प्लेनेट में आप सभी का सुवागत हैं दोस्तो यह यह लबन टीपी सी प्राक्टिस सेट का थर्ड वीडियो है यह पूर्णता ओनलाइन पैटर्न पर अधारीत है इसमें 40 क्वेस्चन है एक्जाम में भी जीकष से 40 क्वेस्चन पूछा जाएगा इसमें सही भी सह से क्वेस्चन सामिल कीए हैं चा-40 में से आप कितना सही बना पाते हैं कॉमेंट कीजेगा आपके सामने फرस्ट क् Mustang है दोस्तों इसमें बहुत सारे ऐसे question है जो previous year में पूछा गया है और कुछ नया question भी सामिल किया है PNR का पूरा नाम क्या है दोस्तों इसका जो पूरा नाम होता है passenger name record जो की B option में दिया हुआ है या सही होगा अगला question है फीफा अंडर 17 विश कॉप 2017 में कितने देश ने भाग लिया था दोस्तों इसमें जो team total थे 24 टीम थे और इसमें 24 देश भाग लिया था इसका जो right answer हो जाएगा 24 आप लोग खुझ से भी try करते जाए और 40 में से कितना बना पाते हैं कॉमेंट करिएगा अगला question है दूई सदनिया विधान सभा का मतलब क्या है भारत में कुछ ऐसे राज्य भी है जहां पर दूई सदनिया विधान सभा का जो मतलब होता है आप सभी option को देख लीजे इसका जो right answer होगा विधायकों को दो अलग विधान सभा में बांटा जाता है जो कि C option सही है अगला question है किस पौधे का बैग्यानिक नाम सोले नाम टुब्रोसम है तो यह जो बैग्यानिक नाम है आलू का आलू का बैग्यानिक नाम जो होता है सोले नाम टुब्रोसम अगला question है निमलिखित में से कौन कभी भी भारत का उपराष्ट पती नहीं रहा है एपीजे अब्दुलकलाम भारत का राश्टपती रहा है और यह कभी भी उपराश्टपती नहीं रहा है तो इसका जो रैट एंसर हो जाएगा एपीजे अब्दुलकलाम अगला क्विश्चन है एक बस्तु पर लगाएगे गुरुत्वा कर्शन बल को क्या कहा जाता है तो एक बस्तु पर लगाएगे गुरुत्वा कर्शन बल को जो कहा जाता है दोस्तो भार कहा जाता है वेट और भार को ही वजन भी कहते हैं तो इसका रैट एंसर हो जाएगा C अगला question है सीगमो क्या है तो सीगमो जो दोस्त एक प्रकार का तिवार है और यह जो तिवार होता है गोगा का बसंत रितु का महतसब राइट एंसर हो जाएगा इसका A option अगला question है निमलिखित में कौन सुमेलित नहीं है इसमें से 3 सही है चौथा गलत है जैसे first option में है दोस् पस्षी मंगाल राज में मालदा जिला में है और यह जो अस्थान है दोस्तों पांडू नामक अस्थान पर है यहां पर मांडू दिया हुआ है जो की गलत है मांडू जो है दोस्तों मदपरदेश में है एक सहर है तिसका राइट एंसर हो जाएगा अधिना मस्जिद यह माल अगला question है निमलिखित में से किसने जुलाय 2018 में पाकिस्तान का संसदिय चुनो जीता और परधान मंत्री बना इसका जो right answer हो जाएगा दोस्तों इमरान खान और इसके party का जो नाम था पाकिस्तान तहरीक एक इनसाफ इसको भी याद रखेगा इसको PTI भी कहते हैं party को party का नाम भी एक्जाम में पूछा जाते है तो इसका right answer हो जाएगा B option इमरान खान अगला question है Bricks 10 मांँ सीखर सắmमेलन 2018 कहांँ पर आयवजित किया गया ति scarf चिखर सम्मेलन जो आयवजित किया गया दचीन अफरिका के Johanswerk सहर में right answer इसका हो जाएगा दच्शीन अफरिका किस नदी के मुहाने पर पक्षी के पंजे बर्ड फूट की आकिरती वाला डेल्टा बनता है तो यह जो डेल्टा बनता है मी सी सी पी नदी पर, रैट एंसर इसका हो जाएगा D option मी सी सी पी अगला question है मिध्यन उत्सरजित होता है दोस्तों इसका जो सही answer होगा केवल धान के खेट से केवल दिमपक की बांबी से दोनों सही है रेट answer इसका हो जाएगा C, A, A, B, D, O, N अगला question है बिना अनुम्मती के कितने दिन संसत से अनुपस्थित रहने पर किसी संसत को अयोग घोशित किया जा सकता है तो यहाँ जो time है दोस्तों 60 दिन अगर बिना 60 दिन बताए अगर अनुपस्थित रहता है तो अयोग ये करार दिया जाएगा तो रेट answer हो जाएगा 60 दिन अगला question है सूपर सोनिक क्रूज मिसाइल बर्मोस किसका सन्युक्त उपकराम है तो यहाँ जो उपकराम है दोस्तों भारत तथा रूस का रेट answer इसका हो जाएगा भारत तथा रूस अगला question है धिन एक्सप्रेस क्या है दोस्तों धिन जो है असम में एक गौ का नाम है और हीमादास वहाँ से धिंग गौ से थी उन्होंने 400 मीटर के रेश में स्वर्न पदक जीता था तो इसका जो रेट answer होगा हीमादास का मुह बोला नाम इससे धिंग एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है इसके गौ का नाम धिंग है अगला क्वेस्चन है पस्वों को दिया जाने वाला कौन सा दर्द निवारक भारत में गिद्धों के लगभख विलुप्त होने के लिए उतर दाई है तो इसका जो रेट answer हो जाएगा डिकलोप हैनी यह जो दोस्त एक परकार का दवा है और यह पस्वों में दर्द निवारक के लिए यूज़ किया जाता है फिर अगर पस्वों के मिर्थी हो जाती है और उसको गिद्ध दिखाता है तो गिद्ध के लिए हानिकारक है तो रेट एंसर इसका हो जाएगा D option अगला क्वेश्चन है निम लिखिट में किस का बेग अधिक तम होता है तो दोस्तों दूनिया में जितनी भी बातार्थों में सबसे अधिक जो बेग होता है परकास कर फिर परकास सबसे अधिक होता है तीन लाट किलόमेटर पर applies यानि एक सेकेड में तीन लाग किलोमेटर दूरी तैक करती है तो इसका जो रहा ट एंसर होगा बी अप्शन परकास अगला क्वेश्चन है निम्न गरहों में से कौन जीवान कास्तितु के लूप युप्त हो सकता है इसका जो रहा ट एंसर होगा मंगल गरह पर पानी मिलने के बाद इस पर जीवन वसनी की संभाब ना है तो रहा ट एंसर हो जाएगा इसका मंगल गरह अगला question है भारत की सविधान सभाग के अंतीम बैठक की सही दिथी बताए भारत की सविधान सभाग जो अंतीम बैठक हुआ था 24 जनवरी 1950 को और इसी दिन भारत के राष्ट पर्थम राष्ट पती डॉक्टर राजिन परसाद को चुना गया था तो रैट एंसर इसका हो अगला question है आइंस्टीन को Nobel Prize मिला था तो आइंस्टीन को जो Nobel Prize मिला था प्रकास विद्धुत प्रभाव के सिधान के लिए 1921 में मिला था अगला क्विस्चन है धुआ में आँखों को प्रभावित करने वाला कौन सा सकती साली उत्यज्य होता है इसका जो रैट एंसर होगा D option पैराकसी, Acetyl, Nitrate अगला क्विस्चन है निम्न में कौन कीटों से प्राप्ट नहीं होता है तो रेसम भी कीट से प्राप्ट होता है सहद भी इसके बाद लाक भी हो जाएगा मोती जो है कीट से प्राप्ट नहीं होता है इसका जो रैट एंसर हो जाएगा D option मोती अगला क्विस्चन है निम्न में कौन समान्य परिस्थिती में बिरिक्ष के पत्तों की सरसरहाट का decibel अस्तर परदरसित करता है तो इसका जो रैट एंसर होगा दोस्तों 20 decibel जो की B option में दिया हुआ है अगला क्विस्चन है कार्बन का एक अपरूप नहीं है कार्बन का जो इसमें अपरूप नहीं है carbon dioxide CO2 CO2 जो है कार्बन के योगिक है मांकी जो तीन है कार्बन के सभी अपरूप है इसका जो रैट एंसर हो जाएगा B option carbon dioxide अगला क्विस्चन है एक अवतल दर्पन का आपतन कोन 30 degree है तो प्रावरतन कोन होगा प्रावरतन कोन जो इसका होगा 30 degree रैट एंसर इसका होगा 30 degree अगला क्विस्चन है निमिन में से कौन सा नवी करनिया उर्जा का सुरोत नहीं है तो इसमें से रैट एंसर होगा जिवास्म से उरजा इसको फिर से प्राप्त हम नहीं कर सकते हैं और इसका लिमीट है इस कारण से रैट एंसर होगा जिवास्म से उरजा अगला क्वेस्चन है उस बिटाइमिन का नाम बता है जिसकी कमी के कारणात्य धी खून बहने लगता है जिसका जो राइट एंसर हो जाएगा C आप्शन बिटाइमिन K अगला क्वेस्चन है मनुष्षी के लिए निमलिखित में से कौन सा प्राकृतिक उर्जा का एक सबसे बरा सुरोत है तो मनुष्षी के लिए जो सबसे बरा प्राकृतिक उर्जा का सुरोत है सूर्ज सूर्ज से उर्जा जो प्राप्त करती है पेर पोधे पेर पोधे के अगला निम्लखिट में कौन भारत का सबसे बड़ा है? भारत का जो सबसे बड़ा glacier है conom לש राइट एंसर इसका हो जाएगा C option सियाचीन गलेशिया अगला question है स्वार्ण मंदिर किस जील के किनारे पर इस्थीत है स्वार्ण मंदिर जो है दोस्तों अमरीत सरोवर जील के किनारे पर इस्थीत है राइट एंसर इसका हो जाएगा A option अगला question है भारतिया मुद्रा के नोट कहां मुद्रित किये जाते हैं भारतिया मुद्रा के जो नोट मुद्रित किये जाते हैं यह नासिक में इसका right answer हो जाएगा C option नासिक अगला question है planet 9 क्या है तो यह जो है दोस्तों बाहरी सौर परनाली में प्रस्तावित एक बड़ा बर्फिलागर है जो कि D option में दिया हुआ है अगला question है WLAN का पूरा नाम क्या है यह computer selected question है और यह full form पूछा गया है WLAN का पूरा नाम जो होता है दोस्तों wireless local area network जो कि A option में दिया हुआ है option हो जाएगा अब last question है भारतिया मूल के सीवा आय या दुरई किसका अविस्कार से जुरे हुए है यह भारत के रहने वाला था और यह जो अविस्कार किया है email से संबंधित है right answer इसका यह option हो जाएगा आप 40 में से कितना बना पाए है कॉमेंट किजिएगा थैंक्यू दोस्तों